हुआ है गाइस पुलकम बैक और चैनेल और आज के वीडियो में हम बत करेंगे काला रोइस के एक नया थीम के बारे में जो थीम मैं कुछ दिन पहले ही डिवलोप करके रखा था लेकिन बीजी होने के कारण से मैं जल्द ही अपलोट नहीं कर पया वो थीम मैं आज आप लोग के सब्सक्राइब करोंगा इस थीम का नाम है हाई टेक थीम और गाइस मेरे कमेनिटी टेप के पोस्ट पर तो आप लोग ने इसके प्रिव्यू देखी लिया होगा इस थीम का क्या-क्या खासियत पीचर है और क्या-क्या आपको इधर चेंजर देखने को मिलता है वह मैं सा इंस्टेग्राम पर भी फॉलो करके राक लेंडा लिंक वीडियो की डिस्किप्शन बखस पर है क्यूंकि मैं इंस्टेग्राम पर भी थोड़ी बहुत अपडेट्स देता रहता हो तो चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आप मेरे पूराने सब्सक्राइबर हो तो आप तो शायद जानते ही हो कैसे मेरे लिंक से ठीम्स डाउनलोड करते हैं और अगर आप इस चैनल पर नए हो और नहीं जानते हो कैसे मेरे ठीम्स डाउनलोड करते हैं तो यार वीडियो की डिस्किप्शन बख चेक करो आपको थोरी ही नीचे एक लिंक मिल जाएगा वीड और गॉट सरा आइकन्सक्ऑ क्या हुए है कन से हैं और इसका बरा बात करना चाहता है ऑधर ही और भी हम आईट श्यले पहस्ताुर्विविग कर रहा था कि ऊधोरिंग आइकन दिख देख चुका हूँ कुछ नया लाओ इसलिए गाइस मैं धोरी बहुत कस्टोमाइज करके एक नया सा नेटर्क आइकन आप लोग लिए लाया हूँ और गाइस इसका जो बटन है यानि होम बटन रिसेंट बटन वह भी थुरा बहुत कस्टोमाइज किया हुआ हूँ जो कि एक रोबो गाइस यह लोकी स्कीन जो कि एनिमेट हो रहा है और इसके नीचे ही गाइस इसका अनलोक मेथाड है देख सकते हो गाइस एक इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट जैसा एक मेथोड मैंने दिया हूँ अगर आप इस पर प्रेस कर देतो हो तो आपका जो यह डिवाइस है वो त देखन को मिलता है जो की पीयो ब्लाक इंतर्फेश पर है मैसेज अपके बारा में बात करूँ तो मैसेज अब भी गैस आपको ऐसा पीयो डार दर देखने को मिलता है अगर मैं बात करूं इसके नोटिफिकेशन पैनल के बारे में इस आपको नोटिफिकेशन पैनल कूस ऐसा देखने को मिलता है और भी गैस बहुत सबोस्ट चोटे शोटे फीचर इस थीम पर जो कि आप एσα ने को में तो इस थीम को एक बड़ जरूर से जरूर ट्राइब मल लेना चलो गाइस आभी मैं बात करता हो इस थीम का जो जीप फैले वह कैसे अंजीप करे प्लस इसका पाचवाट क्या है और एक गलती बहुत सारे लोगों फोन पर जो डिफर्ट फैल मनेजर होता है वस पर आपको चला जाना है और आपको धूर्णना है जीदर आपने डाउनलोड करके रखा है डाउनलोडेट फैल कुछ इस टैप का है जो कि है जीप फैल पहले आपको इस फैल पर क्लिक करना है देन गाइस इधर आपको जो इसका password है वो मांगेगा और password guys आभी आप लोग ध्यान से देख लो password आपको डालना है antiporter one to one ठीके guys password आपको डालना है antiporter one to one शायद आप लोग ने सब सब देखी रहे हो ऐसे करके guys password डालना है और guys एक बात ध्यान रहे है कि यह जो antiporter के बाद यह space हो गए आपको यह space remove करना है decompress पर click कर दना है देन start to decompress और आपको यह decompress file होना इस्टर्ट हो जाएगा तैन घाईस आपको इधार एक folder देखने को मिलेगा आपको इस folder पर click करना है देन आपका जो dedicated theme file है वो मिल जाएगा उसके बाद आपको इधार से click करना है और try now पर click कर देना है देन घाईस आपका जो यह theme है वो fully आपकी device पर apply हो जाएगा और guys theme apply के बाद आगर आपकी device पर 5-minute trail का problem आ रहा है तो आप मेरे चैनल विजिट कर सकते हो मैं उदर दो वीडियो बना रखा हो क्या से 5-minute trail हटा सकते हैं लेकिन guys वो trick बहुत ही पुराना हो चुका है मुझे नहीं पता वो आभी realme device पर work करता है या नहीं करता है लेकिन उपो device पर work करता है अगर आप realme device की यूज़र हो तो आप जरूर यूट्यूब पर search करना की how to solve 5-minute trail problem in my realme x या 2-3 आप जो भी realme device यूज़ करते हो आपको जरूर सेलोशन मिल जाएगा आप लोगोगों को जरूर अच्सा लगा है अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना बूले और नीचे कमेंट भी करना ना बूले और मुझे इंस्टेग्राम पर भी जरूर से जरूर फ़लोव करके राक ले ना गाइस तो सलो हम मिलते हैं आगली कोई करते जाना टेक क्यार बाई बाई